बाइब तामूल को मुसारे करेंगे याइजर। जात प्वारा करा हुआ, तोरा है हुआ except करो जाओ तोड़ा पीछे पीछे हो जाओ तो फीछे हो जाओ जाम स्कामोच हो में भो भी इसे wären जो खिरान ने करो भामोज बढ़ो तोड़ा तोड़ा पीछे जो बास खामस बिसमिल्ला रख्मान रहीम कल हमारे साथ जो बहरिया टाउन में ये अलमनाक वाक्या पेश आया है इसमें बहरिया टाउन की अमलाग को जो हमारे यहां पर प्राइविट बिल्डर्स रियल स्टेट से तालुक रखने वाले रियल्टर्स सारे काम कर रहे हैं उनके आफिसेस को जिस तरीके से आकर तोड़ा गया है जो यहां पर जिस तरीके जिन केमिकल्स और जिन बंस का इस्तमाल किया गया है ये मैं समझता हूँ कि ये लाँ इन्फॉर्स्मेंट जो एजन्सीज हैं उनकी नाहली है कि जब आपको पहले ही ये कॉल थी यहाँ पर आप ये देख रहे थे कि अगर कोई ऐसी एजिटेशन हो सकती है तो यहाँ पर भी ये जो लोग रहने वाले हैं जो हमारी माई बहने रहे रही हैं यहाँ पर ये एक किलो मीटर भी फासला नहीं है जो इन्हों ने आके जिस तरी के से तोड़ फोड़ की यहाँ पर जो यहाँ पर इन्हों ने हशर किया है उस टाइम कहाथी पुलीस कहाथी रेंजर्स और कहाथी तमाम हकूमतیں चाय वो वफाकी ओ, चाय वो सूबही हो, हम कारोबारी लोगें हम किसी स्यासत में नहीं पढ़ना चाते हैं नहां हमारा किसी पार्टी से कोई वाबस्तिगी है हम अपना ताफुस चाते हैं हम यहां टेक्सिस देते हैं हम यहां पर रेमिटन्स लेकर आते हैं ओवर्सीज यहां पर इतनी इन्वेस्मेंट्स फॉरेन इन्वेस्मेंट्स हैं आज जो कल ये जो वाक्या हुआ है उसके बाद आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान पर हमला नहीं है जो बेरिया टाउं पर हमला किया गया है जिस तरीके से आके तोड़े गए इधर आफिसेस को जो लोगों की हमला को नुक्सान पहुचा है गया है और जो साइकलाजिकल एक पैनिक पहला है लोगों में यहाँ पर जो फैम्मिली थी उनकी कल क्या पोजिशन थी आप यह पूछ सकते हैं लोगों से हैं यहाँ है राज जाड़ी इस फैमली ने सारी राज मिनस्टर के लिजिएन तो यहां से यह समझें कि आप अगर आज इस पे सक्से सक्त इक्दामाद नहीं लिए गए तो आप यह समझें कि पूरे पाकिस्तान में जितने भी मुक्तलिफ शोबा जाते हैं वो कोई भी सेफ नहीं होगा उन पर भी उनके साथ भी आज यह समझें कि इदर से ओपनिंग हु अपना काम कर रहा है आज आप तुमाम साफी ब्रादरिये देख सकते हैं मीडिया देख सकता है यहां जो डिवेलपमेंट है यहां जो रोड्स हैं क्या बेरिया टाउन के साथ कभी तीन महीने बाद कोई करवाई कर दी जाती है कभी कोई करवाई हो जाती है कभी जमीनों के investment ہو جاتی ہیں بہریہ کام کر لیتا ہے تو اس پہ الزامت ہوت دیہ جاتے ہیں اس کے علاوہ ہمارے جو senior بیٹھے ہیں جو بھائی بیٹھے ہیں یہ بھی بتائیں گے اس بارے میں بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ جو کچھ بھی تعلو پر آکے جی بسم اللہ الرحمن الرحیم میا میاں اطر میرا نام ہے اطھر سوسی ایٹ میرا ہے کل جو جلایا گیا سب سے پہلا آفیس ہے جب بہریہ میں آپ انٹر ہوتے ہیں کیا یہ ہم انڈیا میں رہ رہے ہیں जो आप लोग देख रहे हैं किया यहां पर लोगों को नोकरियां नहीं मिल रही क्या हम लोग टैक्सिज नहीं देते क्या हम लोग इसमें अब मुलकी तरक्की के अंदर हिसा नहीं बन रहे इसकी जितनी development होती, देख रहे हैं, क्या आपकी इंडरिस्टी नहीं चल रही, अगर चल रही है तो रोकने वाला कौन है? कौन रोक रहा है ये मलकी तरकी रोक रही है ये बेरिया टॉन को नहीं रोका जा रहा है ये पाकिस्तान की तरकी को रोका जा रहा है हम पूर जोर अपील करते हैं आर्मी चीफ से कि वो लोग इसका नोटस लें चीफ जिस्टिस से वो नोटस लें ये जो वाकियात हुआ कि ऐस चीफ साब से और हमारी अपील है चीफ जस्तिस साब से कि इस पाकिस्तान की चलना शुरू होगी है इसकी डवलमेंट से और पूरी एक रियल स्टेट इंडिस्ट्री के साथ पूरी 75 किसम मुतलका इंडिस्ट्री जो इन्वाल्वड है जिसका प्या चलता है कि आप रोकना चाहते हैं इसको जो हमारी हम अपील करते हैं कि आप प्लीज इसके ओपर गोर करें और हमें इससे बचाया जाए तैश्ट्वड़िका जिख अल कराशी में दैश्ट्वड़िक्राशी में चलाएगा जिर बार्वरर जो कल बिल्डिंग जलाई गी है बिज्ट्रेट टावर डेती टावर के बнакомे है में बिचार डेती टावर की तो पूरी की पूरा शोरूम उसका टबभा कर दिया गया. सारी गाड़िया उसकी चलाए गही है. हर किसम की पूरी पाकिस्तान के अंदर पूरी दुनिया के अंदर बेर्या टाउन के ओपर जो दिखाए गया. तब यह कह थी. रात को बारा बजे के पूंद मीडिया ने कापने चला ही है. क्या हम इसे हैं नहीं है इसका आज ये केते हैं वफाक का इसा है वफाक वफाक अरे भाई वफाक क्या हमारी नहीं है हम वफाक के नहीं है हमारे जितने टेक्सिस जाते हैं वफाक में जाते हैं वफाक उससे मदे लेती है आज केते हैं पंजाब बन रहा है भाई पंजाब अगर ब हुदारी से और मैं फिर एक तफ़ा सुभाई गवर्मेंट और अपनी वफाई की गवर्मेंट से इलतिजा करता हूं कि महरबानी करके कराची शहर के अंदर जो कल ये वाक्या पेशा है इसको मज़े नज़र रखते हुए बहरिया को रेंजर के वाले किया जाए मैं आर्मीचीफ से अपिल करता हूं कि बड़ाए मेरबानी जो भी बाई भाई आप बिसनिसमेन आपको क्या पता चीफ हो वार्मी स्टाफ को नहीं हमको दो पता है रोटी को लेके आता है यह रोटी किलाने थोड़ी होता हमको को यह आप हमारी रोटियों पर हमारे पेड़ हमला हुआ हमारी बाउट बेड़्यों पर हमला हो जाता तो यह मीडिया यहां आप आप हांगी चाहती यह तो आप लोग कल कहा थे और दूसरी बात यह कि आप क्लिप्स देखें जो कल क्लिपस चलाई गई है चाए वो चाए वो किसी के साथ के साथ भी बनाई गई है आप तेगे उसमें और जो बीटे में नहीं जाना था उनको उन्होंने कहा कि हमें सिर्फ और सिर्फ एक नॉर्मल इतजाज करना है कोई अंदर जाकर लड़ेगा नी कोई अंदर जाकर फसाद नी करेगा स्स्जाप साम यह कहा गया कि आप हमें सरफ जगागा करके देदें गरना देने के बाद जब उनको यह कहा गया चिंदर कुछ भी नहीं होगा तो फिर यह सब क्यों हुआ और उनके लिए वहां कैम्प्स लगए गए बार उनको उनको बिठाने के लिए सारी सहूलए तटी वेरियाताउन को आल्ला पाक नहिसाफव सीना बनाया। यह 40-60 सिन्दि करते आप तो ये किसको फाइदा हुआ, सिंद्ध को हुआ ना, सिंद्धियों को फाइदा हुआ हमारे भाईयों को हुआ ना, क्या हम अपने नाम के साथ सिंद्धी रचा सकते हैं, नहीं रचा सकते हैं, लेकि आज मैं केता हूँ कि मुझे शाया बाती है, ये बात केते हुए, क्या कोई भी गहरत मन्द ये काम नहीं कर सकता सिंदी एक गहरत मन्द कौम है और किसी भी देशत कर्दी करने वाला या गलत काम करने वाला कोई भी शक्स हो उसका किसी मजभ से किसी चीज़ से तालुक नहीं है सिंदी एक गहरत मन्द कौम है और मैं खुद भी सिंदी हूँ और मैं काम करने वाले भी सिंदी है हमारा कोई डिफरेंस नहीं है हम कोई लासानी फसादात में नहीं पढ़ना चाहते है ना हम लोग है यहाँ पर वहरिया टॉम ने जो काम किया है उससे सिंद की तरकी हुई है यह कोई पंजाब या इस तरह की बाते करना या यह लासानीत पहलाना ठीक नहीं है, सिंध जो है, सिंधी घिरत्मन कौम है और सिंधी कभी भी काम नहीं कर सकता, कोई भी घरत्मन शेकMore किसी के घर में गुसे, किसी के कारोबार की जगा गुसे और उनकी चीजों को लूटे doubt and कसूटे, यह काम हमारा नहीं है, ना सिंधीों का है, यह जो भी लोग ह अगर सिंदियों के नाम पे ये साज़िश करें, ज्यास्त करें, तो इनको जूते मारने चाहिए और इनको लटकाना चाहिए. गोड़ी नाँ ददे मारने करें, ज्यास्य करें, भी आएंगे मस देना, ये संदियाना, इनको आवारह में, ज्यास्य करें. बिसमल्ला रख्मानु रएम मेरा नाम नवीदे मेरी प्रॉपडी डवले प्रॉपडी के नाम से है कल यहाँ जो जितना भी जुम और बर्बरियत हुआ है उसमें हमारी इम्लाक को अम्हारे आफिसे को मुकमल तबाह कर दिया गया है मेरा सिर्फ मिनिस्चर से ये एक सवाल है कि कल इनको ये कौल की पहले से इंफरॉम कर दिया गया था तो ये चीफ मिनिस्टर ने क्या क्या इंत्सामात किये थे सवाल नमबर तो ये उसके बाद ये किया गया कि यहाँ पे बिलकुल जन्गल का कानून ऐसा लग रहा था कि हम लोग जो है अलाका गेर में हैं यह जिसका जो मर्दी दिल चा रहा था वो हर एकी प्रॉपर्टी को लूट रहा था जला रहा था घराओ कर रहा था और यहां कोई देखने वाला नहीं था पुलिस बिचारी बाहर गेट पर खड़ी वी थी और लोगों को समाल रही थी लेकिन मेरा ये चीफ मिनिस्टर से ये सवाल एक है कि भाई आपको जब पता था कि इनको कॉल दी गई थी और 20-35 बंदे की कॉल की गई थी तो उसके हसाब से उन्होंने इंतजाम क्यों नहीं किया था क्या उन्होंने हमें जो हमारे हाल पे छोड़ दिया गया था तो इस जैसे कॉमपरस ये जो हनासिते 20-25 तंजी में इनका मेरा ख्याल है कि ये सिन को जो है ना खुशाली की तलफ ली बदाली की तरफ ही चातें के रहें ये देखें ये बेरिया टाउन आज से 2014 में जंगल ब्याबा था यहाँ पे सारे जो है अपके अगवा अबराय तरावान के केसिस होते थे थे मनिश्यात फरोष होती थी याँ सीज़ थी आज आप देख लें पांच साल में यहाँ पे एक बिल्कुल एक फाइव स्टार रेजिडेंसी काईम कर दी गई है यह सिर्फ और सिर्फ विजन जो है मलिक रियास साब का है यह उनके इलावा कोई नहीं इंप्लिमेंट कर सकता था यहाँ हमने देखा कितनी पिछे 30-35 साल से कितनी भी सुसाइटीज आई में आप इसके इर्दोगबाद देखेंगे तो यहाँ वैसी की ही वैसी पड़ी नहीं है लेकिन 2014 से यहाँ आज तक जितना भी डिवेलिमेंट हुई है वो अपनी मिसाल एक है ठीक है यहाँ पे हमारा मुतालबा है कि जो जो हमारे नुकसानात हुए ठीक है उसका पौरी तोर पे तलाफी की जाए और हमारी दाजर्सी की जाए और च्रीफ में मुतालबा करते है कि वो यहाँ आए हमारे मुतालबाद को सुने और उनकी तलाफी की जाए और हमारा एक और मुतालबा यह है कि रेंजर्स को यहां भी इंप्रीमेंट किया जाएं मेरा नाम बलाल तालब है और बेरिया टॉन डीलर और बिल्लर असोसियेशन का वाइस चेर मैंनू कल यह जो एक इहतिजाज के नाम पे बलवा हुए है यह जो एक देशतगर्दी हुई है इसको किसी भी सूरत में इहतिजाज का नाम ही नहीं दिया जा सकता यह तो इहतिजाज की आड़ में यह सारी चीज़ें प्लान थी हम यह चाहते हैं कि जितनी अदारे हैं जो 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 बासीते अदारा फैल हुए यह वो बासीते अफिसर फैल हुए है उन सब के उपर एक रपोर्ट बनाई जाए उसमें अदालत यह है वो अपना एक कमिशन का हैं और इस पूरे सन है का जो है वो इसके इसके उपर एक जो रपोर्ट है वो शाय की जाए क्योंकि हमारे साथ यह बहुत बड़ी जात्ती हुए है यह जितनी बिजनर के कम्यूंटी आपको नजर आ रही है और गेट सेंटरों के आखरी दिवार तक जितने लोग काम कर रह है तो यह जो कल हमारे उपर में हम तो यह समझते हैं कि हमें वो फाक के उपर यकीन रखने की सजा दी जा रही है हम तो यह समझते हैं कि हमें इस साहिने पाकिस्तान के उपर यकीन रखने की सजा दी जा रही है हमारा कसूर क्या था कोई एक बंदा जितने जो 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 जितने लोगों ने कह लिए दंग आके हमारे उपाहमला किया है आप उन तमाम जो लीडरा ने उनकी उठा के देखें कि हमारा कुसूर क्या था उनसे तरह एक लिखके तो ले हमने क्या कुसूर किया स्वाई इसके कि हम पाकिस्तानी हैं स्वाई इसके कि हम सिंद्ध की तरक्यी चाहत हैं सिर्फ यह हमारा कुसूरता हम यह चाहते हैं कि कोई भी जो लोग भी शर्प संदिस में इन्वालते हैं उनको कड़ी से कड़ी सजा दी जाए ताकि जो पूरी बिजनेस कम्यून्टी है वो अपने अंदर जो इनने का तफ़स का एसास खोया वो उनका बहाल हो सके वो सिर् सब्सक्राइब कराची के अंदर बैठे भी किसे मार्कित को अटेक किया जा सकते हैं तो हम जता हूं कि जितने अदारे हैं चीफ जसे साहब चीफ और वजीराजम साहब वो इस चीज़ का नोटस लें और इसके जितने लोग इसमें इन्वाल पाए गये हैं सब को एक निशा इनका ताफस करना इनकी जिमादारी है तो वो जितना लुक्सान हुआ उसको यह उसका अजाला करें थैंक यू बाइसर भाई को दें अचरवेगे बुलाए बाहा को चोगी में रहाने जिस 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 जदे आपके रहे हैं इस इंट इस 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 आपके याई यह आपके पीछ़ होगे इस इस आपके ब्राद होगे जो जो दू़से जो एक अउचा हो। पेपल पर नहीं आओना है बस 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 इजी जले ये आज़ सामें ज़रा दें आप आए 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 कौन दो नहीं जी आवजब लगा आए बिस्मिल्लार रिखमान रहीम मेरा नासर जावेद आलियान स्टेट के नाम से यहां मेरा आफिस था कल आज खेर वह नहीं रहा और मैं आल पाकिस्तान जुञारी डीलर्स की फैडरेशन है उसका में पैटनन्र चीफ हूँ तो जुट अपने मुलक के करतादरदा हक मरानों से ये गुजारश है के ये बहरिया टाउन पाकिस्तान का हिस्सा है बहरिया टाउन पाकिस्तान की तरygusal की अएम सतून है बहरिया टाउन, पाकिस्तान की मुईशत और पाकिस्तान के अंदर एक टेक्स पेर जो समझ लिए एक रिजीम बेदा कर रहा है जो हकुमत की मुईशत के अंदर अपना किरदार अदा कर रहा है ये कल जो बलवा आया पूरे सिंद से लोगों को कठा किया गया मैं सिर्फ ये सवाल करना चाहता हूँ इन लोगों से कि जी कसूर क्या था मलक रियास का ये कि उसने सिंद को तरकी दी सिंद की बंजर जमीनों के उपर जहां पर डिकेट और जो ये दैशतगर चुपते थे उसको रहने के काबल बनाया यहां पूरी दुनिया में हमने मारकीटिंग करके पूरी दुनिया से सरमाया हम पाकिस्तान में ला रहे थे क्या पाकिस्तान की मोईश्ट को तरकी देना जूर मैं जिसके गलाफ तुम डेन्डे अठा के बेर्याटान की सरकों की उपर कस्तों खूण बबा करने आए ते या इंडिया की कोई नेयासा थी जिसको तुम फता करने आए ते मेरा ये सवाल है क्या इस इस इलाके को तरक्की देना यहां के मकीनों से भी मेरी गुजारश है मेरे भाईों आपकी नसलों को तब्दील करने ही हमले ग्रियाज आया है आपकी नसलों को सवारने ही यहां आया है यहां के गोट वाले सारे हमारे भाई है कोई एक थाबत करें किसी के एक इंच जमीन अगर बेरियर टाउन ने ग्रैब की है बताए के हुई है देखें कोई मामला हो जाना कहीं सिक्रोर्टी का फाल्ट हो जाना उसको बन्याद बना कर पूरे सिंध के अंदर आग लगाना ये कहां का इनसाफ है और सबसे बड़ी बात ये कि चलो जी चान्द मवाद परस्तों ने तो ये ग्रामा रचाया हकुमत कहां थी कितने दिलों से ये काल दी होई थी इन लोगों ने कि हमने वहाँ आना है हैं अच्छा कितने सो के साफसे सेकनों के साफसे गारी अंपरे सिंसे मोबलाइज होई हैं कल उनके हाट में, कुछ गबरूद उनके हाट में, इस तरह से जलाए है कि आध वहां देखें लगता आ कुछ जंग हुई है. उसके बाइद के मनाजर हैं यहां पे. क्या ये पाकिस्तान के अंदर हम लोग स्क्योर हैं? मेरा हकुमते वक्से यह स्वाल है. हकुमतों का का क्या है सिर्फ डंडे मारना या टेक्स लेना या लोगों को मजबूर करना या हकुमत मां के जैसी होती है रियासत का काम है जैसे मां बच्चों को पर्टेक्ट करती है अपने शारियों को पर्टेक्ट करना रियासत का काम है कहां कही रियासत कहां बैटी दी रियासत कोई इसी बिल्डिंग को नुक्सान पहुंचा, अगर वह घरों में गुषते, चाधर और चारदिवारी का तकधिस पहन हाल होता, तो क्या रहा जाता? नुक्सान तो पूरे हो जाते हैं, मगर वो पहमाली तुपारा उसकी बरबाई ही निहीं होती, तो कोई خیال ही नहीं किया गया कोई सिकुर्टी कहीं थी यह नहीं कोई जा आया यही नहीं रैंजर्स है, पलीस है किसी ने, हमने नहीं देखा किसी को रोका हू सर्याम, डिंडों, डाठ्टीों के साथ वँ मेरे नुक्सान करते रहे, बर्बादी करते रहे हमारी आपसे गुजारेशा है कि इन लोगों को गिरिफ़तार करें, इनको कैफरे किरदार तक पहुंचाएं, ताकि आएंदा ऐसे लोगों ऐसे वाकिया से बचा जा सकें